हेलो, आज मैं आपको बताने वाला हूं बच्चों को पढ़ाई में इंटरेस्ट कैसा डेवलप करे, उनका पढ़ाई की तरफ प्यार कैसा हो जाए। होता क्या है कि अक्सर बच्चों में पढ़ाई बोले तो बहुत नाराजगी आती है, पढ़ाई यानी उनको बहुत तकलीफ रहती है, पढ़ाई क्यों करना। काफ़ी माँ बाप की ऐसी परेशानी रहती है, ऐसी कंप्लेंट रहती है कि बच्चे पढ़ाई नहीं करते, उनके पीछे लगना पड़ता है और उनका ज़्यादा ख्याल टीवी की तरफ रहता है, या फिर अभी थोड़े बच्चे बड़े हो गए, मोबाइल आ गया हाथ में तो व्हाट्सएप है, फिर नेट है, मतलब वहाँ ख्याल देते हैं और उनको पढ़ाई में बहुत कम ख्याल होता है। या मतलब खेल में ज़्यादा जाते हैं बच्चे, या फिर वो टीवी पे मैच देखेंगे, क्रिकेट की मैच देखेंगे और बोलेंगे नहीं हमको बस उतनी देखने दो, ये आखिरी ओवर देखने दो, और बहुत सारा मतलब डिस्ट्रैक्शन होते जाता है और पढ़ाई में कम प्यार रहता है। हम क्या करते हैं कि पढ़ाई कर पढ़ाई कर पढ़ाई कर ऐसा बोलते हैं, मगर पढ़ाई कर ऐसा जब बोलते हैं तो उसको ये मालूम नहीं कि पढ़ाई क्यों करने का है। यदि आप बच्चे के साथ में बैठे और उसको पूछे कि भाई पढ़ाई क्यों करना है, जरा बता पढ़ाई क्यों करना है, तो उसको ये मालूम नहीं रहता पढ़ाई क्यों करना है। उसको ये मालूम रहता है कि मेरी माँ, मेरे पिताजी मेरे पीछे लगते हैं और पढ़ाई कर पढ़ाई कर ऐसा बोलते रहते हैं। फिर स्कूल में जाओ, फिर ट्यूशन जाओ, फिर पढ़ाई करो, मगर क्यों करो ये मालूम ही नहीं है। अब ये बच्चे के साथ में आप यदि बैठते हैं, उसके साथ में चर्चा करते हैं कि उसको चाहिए क्या, उसकी कौन से एरिया में लाइकिंग है, उसको क्या बनना क्या है, तो फिर बच्चा बोलेगा हाँ मुझे पुलिस ऑफिसर बनने का है, अच्छा ओके वेरी गुड, नहीं मुझे पायलट बनने का है, नहीं मुझे मिलिट्री में जाने का है, कैप्टन बनने का है, अच्छा वेरी गुड, या मुझे डॉक्टर बनने का है, या वकील बनने का है, या इंजीनियर बनने का है, या बिजनेसमैन बनने का, वेरी गुड, बहुत अच्छा है। मतलब उसको जो भी है तो बच्चा बोलेगा उसके साथ में सब आप जब आप बैठेंगे तब कि मुझे बहुत सारा काफी बोलेगा, मुझे ये वो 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 ऐसा होना है, वो होना है, ये होना है, ऐसा बोलेगा तो ठीक है, सब उससे बात करो। और फिर आखिरी में उसको मतलब जब कॉमन उसमें का निकालो कि भाई कौन सी कॉमन बात है एक, कि भाई एक या दो के ऊपर वो फोकस कर सकता है, और वो एक या दो के ऊपर फोकस करते हैं और उसको बोलते हैं कि ठीक है भाई तू बनता है कि मेरे को पायलट बनने का है, वेरी गुड, बहुत अच्छा है, पायलट बनने का है। और ये बता कि पायलट बनने के लिए क्या तू ऐसी पायलट बन जाएगा? या उसने बोला कि मेरे को डॉक्टर बनने का है, अच्छा ठीक है, डॉक्टर बनने के लिए तो ऐसी डॉक्टर बन जाएगा, उसके लिए पढ़ाई की जरूरत है कि नहीं है? तो पढ़ाई क्यों कर, जब उसको ये लगेगा कि वो मुझे डॉक्टर बनना है या वकील बनना है, इंजीनियर बनना है या आर्किटेक्ट बनने का है या पायलट बनने का है या पुलिस ऑफिसर बनने का है, तो उसके लिए पढ़ाई की जरूरत है। तो फिर उसके दिमाग में वो मकसद आ जाएगा कि नहीं मुझे वो अचीव करना है, वो गोल अचीव करने का है, और वो अचीव करने के लिए मुझे पढ़ाई करने का है।
जैसे मैं मेरा एग्जाम्पल देता हूं कि मैं जब सातवीं क्लास में था तो सातवीं क्लास में ही मुझे मेरे पिताजी ने और मेरे दादाजी ने मेरे से बातचीत करके मेरा गोल तभी फिक्स हो गया था कि भाई मेरे को डॉक्टर बनने का है। और जब डॉक्टर बनने का है ये गोल पक्का हो गया तो फिर मुझे कभी उन्होंने पूछा भी नहीं कौन सी पढ़ाई कर रहा है, क्या पढ़ाई कर रहा है, उन्होंने कभी पीछे भी लगे नहीं कि पढ़ाई कर, क्योंकि मुझे मालूम था कि डॉक्टर बनने का है तो मुझे बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी और बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी और अच्छे मार्क जब मिलाऊंगा मैं तो भी डॉक्टर बन सकता हूँ। इसलिए फिर मुझे कभी किसी ने बोला नहीं कि तू पढ़ाई कर। उल्टा मुझे ये बोलना पड़ता था कि नहीं अभी तू अभी बहुत टाइम हो गया, अभी सो जा। तो जब आप ये बच्चों के साथ में बातचीत करेंगे कि पढ़ाई क्यों करने का है, पढ़ाई करने का मकसद क्या है। कभी ऐसा होता है कि घर में आ, उसके पिताजी बड़े बिजनेसमैन होते हैं और बिजनेसमैन होते हैं और घर में ऐसी चर्चा होती है कि ठीक है भाई बेटा स्कूल में चले जा और फिर बाद में तेरे को तो बिजनेस संभालने का है। बिजनेस भी संभालने का है तभी भी आपको पढ़ाई की जरूरत है, एक बेसिक क्वालिफिकेशन होना जरूरी है, उससे जरा दिमाग शार्प हो जाता है। जब बिजनेस आप करोगे तो आजकल बिजनेस में जो भी कुछ लगता है उसके लिए पहले पढ़ाई जरूरत है। तो कम से कम ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट होना या वो बिजनेस के बारे में जानकारी लेना, बिजनेस में कोई डिग्री, वो बिजनेस में पर्टिकुलर समझो उसको होटल का बिजनेस डालने का है तो बिजनेस में कोई डिग्री है क्या, डिप्लोमा है क्या, होटल मैनेजमेंट है तो वो करना जरूरी है क्या, मतलब उसके साथ में बातचीत करके यदि आप वो पक्का कर लेते गोल उसका, तो फिर उसको कभी ऐसा बोलना ही पड़ेगा नहीं कि तू पढ़ाई कर पढ़ाई कर पढ़ाई कर। तो ये बहुत जरूरी है कि अभी आज से मैं सभी पालक लोगों को बोलता हूं कि पढ़ाई कर कभी बोलने का नहीं। पढ़ाई क्यों कर, पढ़ाई क्यों करना चाहिए, पढ़ाई करने से होगा क्या, स्कूल में क्यों जाना चाहिए, मतलब जो भी जो भी उसको बोलते पढ़ाई के बारे में या स्कूल के बारे में या ट्यूशन के बारे में, तो वो उसको क्यों करना है, यदि उसका जवाब उसको मिल गया या उसके लिए वो मतलब तुला हुआ है कि नहीं मेरे को तो वो करना ही है, मुझे डॉक्टर बनने का ही है, मुझे पायलट बनने का है, तो पायलट वैसे तो नहीं बनेगा। आज ही मेरे पास में एक लड़का आया था, वो अभी ट्वेल्थ क्लास में गया। अब वो बोलता है कि मुझे कंप्यूटर का बिजनेस करने का है, और कंप्यूटर का बिजनेस करने का है तो मुझे वो मतलब उसके माँ बाप को वो दे रहा है एग्जाम्पल बिल गेट्स का। बोले बिल गेट्स तो स्कूल से ड्रॉप आउट है, फिर मैं स्कूल में जाके मैं कॉलेज में जाके क्या करूँ, मैं डिग्री क्यों लूँ। इसलिए वो पढ़ाई करना उसने छोड़ दिया, ट्यूशन जाना छोड़ दिया। बोले मेरे को बारहवीं करना ही नहीं है, मेरे को बिजनेस डालने का है कंप्यूटर का, सॉफ्टवेयर का। तो जब उसके साथ में बैठे पिताजी, मैं, उसकी माँ, हम बैठे उसके साथ में, उसको काउंसलिंग किया, एक दो सीटिंग ली और उसको पूछा कि भाई ठीक है तू बिजनेस डाल, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर एक बेसिक क्वालिफिकेशन जरूरी है कंप्यूटर का। बोले हाँ जरूरी है। तो उसको ये बताया चर्चा के माध्यम से कि नहीं उसको समझो कोई कंप्यूटर में कोई डिग्री हासिल करता है, फॉर एग्जाम्पल बी ई करता है या फिर बाद में और कोई डिग्री लेता है कंप्यूटर में, या कोई अलग अलग सर्टिफिकेट कोर्सेज करता है, डिप्लोमास कर लेता है कोई, और वो काफी सारा नॉलेज हासिल करता है, तो फिर वो कंप्यूटर का बिजनेस अच्छे चालू कर सकेगा।
बिल गेट्स ने किया, इसका मतलब मैं स्कूल में ड्रॉप आउट हो जाऊंगा, ये तो गलत है। तो एक अपने पास में कुछ ना कुछ बेसिक क्वालिफिकेशन होना जरूरी है, ताकि कभी बिजनेस में आप कभी फेल हो गए तो आपके पास में बेसिक डिग्री है, जिसके माध्यम से फिर आप आपका जो मतलब रोजमर्रा की जिंदगी जो है उसमें कमाना है वो चालू कर सकते हैं या चालू रख सकते हैं। काफी सारे लोग, मतलब हजारों लोग मुंबई में, बॉम्बे में रोज जाते हैं। वो इसलिए जाते हैं लड़के लोग कि उनको एक्टर बनने का या एक्ट्रेस बनने का, लड़कियां जाती है। अभी बताओ कि एक्टर एक्ट्रेसेस कितने लोग बनते हैं? मतलब रोज हजार लोग मुंबई में रोज जाते होंगे तो मुझे एक्टर बनने का है, इसलिए तो मैं उनको भी बोलता हूँ कि भाई बनना है एक्टर कोई प्रॉब्लम नहीं, एक्टर बनो, मगर पहले बेसिक क्वालिफिकेशन करो, ताकि वो जो हजारों लोग वहां एक्टर बनने के लिए जाते हैं उसमें कभी आप फेल हो गए तो आपके पास में कुछ ना कुछ डिग्री है, आप एकदम रास्ते पे आओगे नहीं। एक्टर बनने के लिए डिग्री की जरूरत नहीं है, मगर अच्छा जीवन जीने के लिए यदि वो एक्टर नहीं बन पाए तो डिग्री की जरूरत है। डिग्री लेंगे कुछ ना कुछ आगे कर सकेंगे। इसलिए सभी पालक लोगों को बोलता हूं कि भाई हर बात आप जब बात करेंगे तो बात यह करना है कि डिग्री क्यों लेने का है या पढ़ाई क्यों करने का है, और उसका रिश्ता आप जोड़ दो उसको क्या हासिल करने का है। उसके साथ में यदि आपने उसका रिश्ता जोड़ दिया, उसका नाता जोड़ दिया, वो पढ़ाई आप आप करना चालू करेगा और उसमें बच्चे को पढ़ाई में काफी सारा इंटरेस्ट डेवलप होगा, काफी सारी रुचि डेवलप होंगी। और अभी पाल को मतलब माँ को, बाप को, पिताजी को कि भाई किसको ऐसा बोलना नहीं पड़ेगा कि पढ़ाई कर करके। सो, इसके बारे में और मेरे वीडियोस काफी है, आप मेरे चैनल को, यूट्यूब चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। Thank you very much.